हेलो दोस्तों, northeast united fc का प्रदर्शन अब तक आईएसएल सीजन 9 में बिल्कुल ही ख़राब रहा है। तीन मैचेस में तीनों ही मैचेस हार चुकी है northeast united fc की टीम। तो northeast united fc के फैंस काफ़ी ज़्यादा नाराज़ है northeast united fc के मैनेजमेंट और northeast united fc के प्लेयर्स और साथ ही कोचिंग स्टाफ से भी। तो दोस्तों, अभी northeast united fc फैंस के लिए बहुत बड़ा गुड न्यूज़ आया है कि northeast united fc ने एक बहुत ही अच्छे इंडियन खिलाड़ी को अपनी टीम में साइन किया है। तो दोस्तों, इस खिलाड़ी के बारे में बात किया जाए तो इस खिलाड़ी का नाम है Rupert Nongrum, जिन्होंने एटीके के लिए खेला है, दिल्ली डायनामोज एफसी के लिए खेला है और लास्ट ये खेल रहे थे राउंड ग्लास एफसी के लिए। तो दोस्तों, काफ़ी अच्छे खिलाड़ी है Rupert Nongrum और मात्र 26 वर्ष के है, राइट मिडफील्ड के खिलाड़ी है। तो दोस्तों, खबर आ चुका है कि northeast united fc ने Rupert Nongrum को अपनी टीम में साइन कर लिया है। और दोस्तों, Rupert Nongrum ने पहले भी northeast united fc के लिए खेला है और ये सीज़न भी Rupert Nongrum northeast united fc के लिए ही खेलेंगे, ये बात कंफर्म हो चुका है। और अब हम बात करें दूसरे अपडेट के बारे में तो दोस्तों, जैसे कि आप सभी जानते ही हो कि northeast united fc को छोड़ के जा चुके हैं सिल्वेस्टर एमेका, जो काफ़ी बड़े होप थे सारे northeast united fc फैंस के, तो अब वो जा चुके हैं। तो अब northeast united fc के स्क्वाड में एक विदेशी खिलाड़ी कम है। तो दोस्तों, ऐसा हो सकता है कि last season East Bengal FC के लिए शानदार खेलने वाले क्रोएशियाई विदेशी खिलाड़ी एंटोनियो पेरोसेविच को northeast united fc अपनी टीम में टारगेट करे, क्योंकि दोस्तों एंटोनियो पेरोसेविच ने लास्ट सीजन कैसा खेला था हम सभी को पता ही है ईस्ट बंगाल एफसी के लिए। तो दोस्तों, अभी सबसे बड़ी बात यह है कि एंटोनियो पेरोसेविच अभी विदाउट क्लब है, तो हो सकता है कि northeast united fc Antonio Perosevic को अपनी टीम में टारगेट करे बाकी के सारे मैचेस के लिए। तो चले दोस्तों, फिलहाल ये वीडियो में इतना ही था। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा और अच्छा लगा तो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को भी प्रेस कर दो। तो चले दोस्तों, अब हम मिलते हैं अपने दूसरे वीडियो में।